खाला खाला की जान मुझे आपकी बहुत विकर हो रही थी आपके पैर में दर्द है अब दर्द नहीं हो रहा है थोड़ा सथा लेकिन अब नहीं हो रहा है तुम परिशान नहीं हो अच्छा ये बताओ तुम कैसे हो मैं ठीक हूँ याद करें कल मैं कितना डर गया था अब मैं नहीं डर रहा क्योंकि अंकल बेड़ पे जाने से पहले मेरे पास आए उन्होंने मुझसे बहुत सारी बाते भी की अंकल ने मुझसे कहा ये हमारा घर है तुम्हें यहां डरने की कोई ज़रुवत नहीं मिलकुल मेरी जान तुम्हें डरने की बिलकुल कोई ज़रुरत नहीं है चाहे तुम कितनी भी मुश्किल सूरते हाल में हो तुम्हारे चचा आके बचा लेंगे तुम्हें हम एक फैमिली है सारी मुश्किलों का सामना मिलकर करेंगे ये कभी नहीं भूलना तुम ठीक है ठीक है तुम भी मैं भी ये कभी नहीं भूलेंगे अच्छा तुम ये सारी बातें छोड़ो ये बताओ भूक लगी है मुझे बहुत भूक लगी है ठीक है तो फिर आज तुम्हारे नाश्टे की तयारी में मैं भी हाथ बटाऊंगी लेकिन इसके लिए तुम्हारे चचा की भी जरूरत होगी ये लेखिया अंकल भी आगए मदद करने के लिए मैं हूँ ना चलो आचाओ मैं भी अपने दुलहन को बिल्कुल इसी तरह उठाऊंगा अंकल जरू देखो इसे इसके लिए तो तुम्हें अच्छी तरह से नाश्टा करना होगा ताकि बहुत स्ट्रॉंग हो जाओ हाँ बिल्कुल चलो जल्दी मेरे प्यारे पती जै इतनी देर क्यों लग रही है खाना पकाने से ज्यादा वक्त तो रेसिपी लिखने में लग रहा है तो मने मुझे तफसील लिखने का कहा था न ये रही तफसीला देखो याद रखना प्यास डालते वक्त बहुत ज्यादा एहतियाद की जरूरत है उन्हें तब तक पकाना चाहिए जब तक वो डार्क ब्राउन नहीं हो जाए एक मिनट रुको मुझे ये समझने दो मुझे खाना पकाते हुए कैसे पता चलेगा के प्यास कच्चे रह गए हैं या डार्क ब्राउन हो गए है ये तो तुम्हें देख कर पता चलेगा वो चॉकलेट की तरह डार्क ब्राउन नहीं होंगे तुम्हें उन्हें लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना होगा लेकिन इस फर्क का पता कैसे चलेगा मुझे, ब्राउन प्राउन होता है, डाग ब्राउन या लाइट ब्राउन, मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आएगा तुम उन्हें देखते ही जान लोगे इंस्पेक्टर आ रहा है, तुम अपने काम पर जाओ कारा, वो फाइल कहां है जो तुम्हें दी थी मैंने वो रेसिपी फाइल के साथ चले गई लिगु तुमने वो रेसिपी फाइल में क्यों रखी थी, अब वो उसे देख लेगा और हम दोनों को खूब डाटेगा फिर कारा हाँ कहो इंस्पेक्टर तुम्हें तफ्तिश नहीं करनी है ओ, वक्त हो गया, मैं अभी पहुँशती हूं इस्पेक्टर कारा, रेसिपी के बगएर खाना कैसे बनाओ तफ्तिश में तो बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा आज रात तो मुझे फोन करना, मैं तुम्हें फोन पर बता दूँगी उफ मेरे अल्ला, तुम्हें उस रेसिपी को फाइल में क्यों डाल दिया, इबरहीम चलो जल्दी से मूँ खोलो, शाबाश मैं समझ गया मेरी जान, तुम्हें मालूम है ना, चाहे कैसी भी सिचुएशन हो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगी लेकिन पहले की तरह तेज नहीं हो सकती मैं, और मैं कुछ काम खुद भी नहीं कर सकती अब तुमने कहा था ना, तुम मेरी मदद करोगे बड़े होके जब मैं बड़ा हो जाओंगा खाला, तो आप दोनों का बहुत अच्छी से ख्याल अखूँगा मैं, मैं आप दोनों से बहुत प्यार करता हूँ मेरी जान के टुकड़े मेरा सब कुछ हो तो आप एक बाला अंटी आ गई गुड मॉर्निंग, सब लोग कैसे हैं? सहर तुम तुम काफी बेतर लग रही हो ठीक हूँ, शुक्रिया यकीन जानों मुझे देखकर बहुत खुशी हो रही है तुम बहुत जल ठीक हो जाओगी, जाला इंशाला मगर तुम्हें इसे इतना इजी नहीं लेना चाहिए तुम्हें ज्यादा आराम करना चाहिए आराम ही कर रही हूँ असल में अब तो बहुत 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 बहुतर महसूस कर रही हूँ कह तो ठीक रही हो, जब फैमिली साथ देती है तो कितनी ही मुश्किलात क्यों ना आजा, इंसान खुद को सहता मस्पूत समझता है बहराल तुम्हाराम से नाश्टा करो, मैं अदालत को देखती हूँ बहुत शुक्रिया देखो तो मूचे बन गई तुम्हारी गुड बॉर्णिंग बात सुनो, चाहे कुछ भी हो जाए, तुम उसे इंजेक्शन लगा के रहोगी अगर मैंनोने नीन में लगाया तो मिस सहर उसके दर्थ से उठ जाएंगी तर्थ का एसास ना हो, इसके लिए उनकी नीन कहरी होनी चाहिए तो फिर तुम उसे फॉरण कहरी नीन में ले जाओ अरे, क्या हो गया? आपकी तबियत तो ठीक है ना? ठीक हूँ अरे, इन्हें तो बहुत ज्यादा बुखार हो रहा है, काप रही है ये सादत नपियत खराब हो रही है, क्या हुआ है? क्या हमें गार्ट को बलाना चाहिए? नहीं, नहीं, मैं ठीक हूँ, जरूरत नहीं है कैसे जरूरत नहीं, बुखार बहुत तेज है ये सब कुछ उस जोहाल का किया धरा है, समझाई? पहले उसने इसे नहाने पर मजबूर किया, फिर इसे ठंडे फर्श पर सोने का कहा फिर बीमार तो पढ़ना ही था ना? तुम लोग आपा को जालिम कहते थे, अब देखाना तुम लोगोंने के असल जालिम कौन है तुम थोड़े से कंबलों और खाने के लिए बिग गई हो, अब तुम लोग खुश हो गई हो मैं तो बस ये कह रही हूँ के, अगर तुम लोग यही कुछ करती रहीं, तो इससे भी बुरा होगा वो तुम्हें इससे भी ज्यादा अजियत देगी महलत, गंदी औरत, इन्हें मेरे पीट पीछे, मेरे खिरा भड़का रही हो देखो मेरी तरफ, इन ओरतों के सारे मसाइल मैंने हल किये हैं, तुमने नहीं सुना तुमने, इन ओरतों ने मेरा हुकम मानने की कीमत वुसूल की है मगर लगता है तुमने अभी तक सबक नहीं सीखा इसी वज़ा से मैं तुम्हें कुछ बातें बता रही हूँ शायद तुम्हारे होश ठिकाने आजे सुनो महलत को अपने वो नकली दान दे न जाओ जाके इसके दान साफ करो पहले तुम इने धोगी और फिर जाके टॉलेट साफ करोगी हाँ, लेकिन याद रखना जानती हो न, मुझे जरा से भी गंदे की पसंद नहीं है, तो इस बात का खयाल रखना समझी तू चलो जाओ बेस्ट ओफ लक मालूम नहीं था तुम आ रही हो, खुशामदीद असल में मेरी क्लास जल्दी खतम हो गई तो इसलिए मैं यहां काम करने आ गई, मगर लगता है के तुम कहीं जा रहे हो हाँ, मैं सहर से मिलने जा रहा हूँ, काफी अर्से से उसे मुलाकात नहीं हुई नहीं, तुम नहीं जा सकते नहीं जा सकता, क्यों, क्योंके, क्योंके कल मैंने अपना काम अधूरा छोड़ दिया था मैं आज इसे मुकम्मल करने आई हूँ, मुझे काम अधूरे छोड़ना बिलकुल पसंद नहीं हाँ, तुमने काम बूरा नहीं किया था, ठीक है, मैं कहीं नहीं जा रहा काम मुकंबल हो जाए तो फिर सेहर के पास चले जाना मैं इस पर एक सूरज बनाऊंगा ठीक है और मैं अपने वाले पर फूल बनाऊंगी हर चीज उड़ने लगी ये गया हो गया नुकसान हो कि इसकी तो खाट भी गिर गई है तोड़ के आए तो अफसोस की बात है बुरी बात है इसे यू छोड नहीं सकते बुरी बात है हम इसे यू इस तरह तनहा नहीं छोड सकते बुरी बात है इसे पकड़ो यमान इसे पकड़ो सहर तुम शा को ज़रा खैशना कुछ पानी लेकर आते हैं चलो यह सब आजो चलो दो शाखें ऐसे मिल जाती है तो पहले से ज्यादा मस्बूत हो जाती है बिल्कुल हमारी तरह है ना जैसे कि हम दोनों फिर से मिल गए हमें कोई अलग नहीं कर सकता ना ही कोई हमें नुकसान पहुंचा सकता है जब तक हम दोनों साथ हैं हर सद्मा हमें मजबूत और हमारे तालुक को गहरा बनाएगा उस किताब में क्या लिखा हुआ था उसमें लिखा हुआ था हम दो टुकडे हैं जो मुकमल होना चाहते हैं मैं इसे समझता हूँ मैं खुद से कहता हूँ क्या इसी को मुहबब कहते हैं पूरे वुजूद का एक टुकड़ा बनना और किसी जिसम के साथ वाक्त से दूर बहते चले जाना ये अभी तक याद है तुम्हें मुझे तुम्हारी हर बात दिल से याद है अरे ये तुम हो हाँ कितने खुश दिख रहे हूँ तस्वीर खिचने से कुछ देर पहले मेरे चने खाये थे क्योंके मुझे चने बहुत पसंद थे मुझे भी चने बहुत ज्यादा पसंद है लेकिन मैं उन्हें कभी कबार खाती हूँ असल में मेरी खाला ज्यादा खाने के इजाज़त नहीं देती मुझे देखो यहाँ अच्छी लग रही है तुम्हारा शुक्रिया क्योंके लेकिन के पसंद बहुत पसंद नहीं बहुत आए देखो लिए मुझे बहुत अगों वहाँ क्योंके बहुत रहाँ झाल सबस्तों अजय नहां कि अ. कर दो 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 कि लगता है मेरी बातों की वज़ा से तुम्हें कुछ बुरा याद आ गया माफ करना मुझे लेकिन अगर तुम मुझे बताओगे तो सुन लोंगी मैं तुमने मुझसे पूछा था कि मैंने पुलिस में जाने का फैसला क्यों किया आज बताता हूं एक पुरी शक्स की वज़ा से वो शक्स मेरे बाबा थे इसी वज़ा से तुमने उन्हें तस्वीर से अलायता कर दिया मुझे मुझे लगा के तुम्हारे बाबा जिन्दा नहीं हो सकता है कि वो अब कहीं किसी और के लिए जिन्दा हूँ हो सकता है कि वो अब तक सांस ले रहे हूँ मगर मैं उन्हें मुर्दा ही तस्वुर करता हूँ जराइं में मुलविस एक बाबा को याद करने से बहुत बहतर है के उन्हें मुर्दा तसावर किया जाए तुम अपने बाबा को उनकी गहर मौजूद्गी में भी अच्छी तरह याद करती हो मगर मैं जब भी उन्हें याद करता हूँ तो तकलीफ में मुब्तला हो जाता हूँ हम दोनों ने अपने बाबा को खोया है मैं जानती हूँ कि किसी को खोनी की तकलीफ क्या होती है मेरा मतलब तुम अकेले नहीं हो मैं यूसुफ से कप्रे बदलने का कहना भूल गई मैंने कर दी है बहुत शुक्रिया तुम्हारी दवा का वक्त हो गया है इंजेक्शन तुम्हें बसन नहीं लेकिन दवा तो लेनी होगी ठीक है मैं अदालत से कहता हूँ कि वो लेया है यमान अदालत दुसरे कामों में लगी हुई है मैं जाकर सहर के लिए आती हूँ लेकिन आपको जहमत होगी अरे जहमत कैसी सहर मैं जाकर लेके आती हूँ तुम ठीक हो ना अगर सरदी लग रही है तो कुछ लेयाओ थसे कामों मैं अरे Christmas इससे पीते ही गहरी नीन में चली जाओगी और इंजेक्शन लेने से तुम बना भी नहीं कर सकोगी सहर ये लो बहुत शुक्री आपका जहमत हो गई आपको ऐसे नहीं कहो काश के सहर में तुमारी लिए कुछ और भी कर सकती काश कर सकता है सुल्ताना खाला तो सो रही है कुछ और डालने से पहले कारो को फोन करता हूँ हां कारा मैं इंटरनेट से रेसिपी लेकर इस्टू बना रहा हूँ मैंने प्यास फ्राइ करके सबजी और गोजद भी पका लिया मगर तुमने इसमें कुछ और डालने का भी कहा था क्या वो सिर्फ टोमाटो पेस्ट था या कुछ और मसाले भी थे लगता है तुम बहुत मसरूफ हो पहले सुन लो मेरे पास क्या लिखा है फिर बता देना क्या डालना रह गया ठीक है ठीक है सुन रही हूँ मैं नमक काली मिर्च, पोदीना, पिसा हुआ धनिया जिस फाइल का मैंने पूछा था तुमने यहीं छोड़ती थी क्या लहसंड, अधरक और गरम मसाला हाँ, वो सब के सब ये सब डाल दूँ ठीक है, फिर आजा, मुझे कुछ सवालात करने है मैं डाल रहा हूँ ये तो बंद हो गया, वो मसरूफ है उसने कहा ये सारी चीज़ें डाल दो वो मुझे से बैतर जानती है ठीक है फिर नमक तो मैंने डाल दिया और अब काली मिर्च इसके बाद पिसा हुआ, हरा धनिया भी डाल दिया और टोमाटो पेस्ट तो इसका जायका निखार देगा हाँ, तो चलो पेस्ट भी डालो, बस दिनर तयार थोड़ा सा और डालता हूँ चलो जल्दी से मुझे सफा नंबर पताओ रुख जाओमत पताओ मैं तुम्हारा पसंदीदा चुमला पढ़ता हूँ ओके अगर तुम्हारा हाथ खाब में कट्च तुम्हारा हाथ जगह पर होगा दुनिया खाब है तो मुश्किलात आर्जी है तुम इतने उदास क्यों होते हो मसीबतें बार बार आती हैं और तुम्हें उस नक्ते तक ले आती हैं जहां तुम हार मान लेते हो एन उसी लम्हे चीजें बदलना शुरू हो जाती है मुझे लगता है कि आपसे मेरा फेवरेट यही हिस्सा है चलो बैट पर चलते हैं तुम्हें नींद आ रही है तुम्हें आराम करना चाहिए इतनी देर तो नहीं होई लेकिन नींद आ रही है मुझे सहर सारा दिन गुज़र क्या है तुम्हें आराम करना चाहिए जाओ जाके रेस्ट करो बिल्कुल यही वज़ा हो सकती है चलो चलते हैं यमान अगर तुम सोने नहीं जा रहे तो रुक जाओ मुझे तुमसे कुछ बात करनी है ठीक है एक उस देर में आतों फिर बात करते हैं ठीक है चलो आजाओ शाबश तुम अगर ना होते तो पता नहीं मैं क्या करती मेरे हाथ और बाजू बन गए हो तुम अगर कहीं ले जाना पड़ा तुम्हें तो तुम्हें अपनी कमर पर लाग कर ले जाओंगा मैं तल यूसफ मुझ से पूछ रहा था कि क्या वो इटली जा सकता है हमारे साथ मैंने हाँ कह दिया लेकिन मेरी समझ नहीं आ रहा कि हम वहां कैसे जाएंगे मेरी इस हालत में कहीं और जाना चाहिए हमें वैसे भी मैं बोज नहीं बनना चाहती तुम्हें तुम्हें पीट पर जुलात के ले जाना है मुझे ठीक है सहरा भी हो सकता है हम सहरा गुमने जाएंगे क्या तुम चलना चाहोगी सहरा इतनी बड़ी दुनिया में हमारे लिए सिर्फ एक सहरा बाकी रह गया है क्या ये कह रहे हो यानि खुश्क पानी भी नहीं होगा जा सकते हैं लेकिन मचनू और लेला की तुरह लेकिन वो कभी मिलने ही सके थे उनकी कहाने कभी ना मिलने की कहानी है और हमारे कहाने कभी एक दूसरे को ना छोड़ने की जलो अप तूम सो जाओ यकीनन तयार हो गया अब इसे चक लेता हूँ लग तो अच्छा रहा है अच्छा रहा है हाँ बोलो कारा इबू, माफ करना मज़े फोन बंद करना पड़ा क्या तुमने खाना बना लिया था? हाँ बना लिया मैंने ऐसा खाना बनाये जो दुनिया भर में कोई भी खाने को तयार नहीं हो सकता वाई अबराहीम, इतना बुरा बहुत ही बुरा मैंने पूरी कुशिश की इतना अच्छा और मज़ेदार बनाओं के लोग खाते रह जाए लेकिन अब मैं क्या करूँगा हमेशा ऐसा ही होता है मैं फिर नाकाम हो गया तुम हिम्मत क्यों आ रहे हो? तुमने कहा था पुरा हफता है तुम्हारे पास दो दिन और है तुम्हारे पास चाहिए जितने दिन हो कोई फरक नहीं पड़ता मेरी तु मुश्किल वही की वही है देखो मैंने कहा था मदद करूँगी तुम्हारी मैं लेकिन नतीजा तुम्हारे सामने है चुप करो ठीक है मैं कल छुपकर तुम्हारे पास आऊंगे और हम दोने मिलकर सब कर लेंगे वादा करती हो वादा करती हो क्या वाकई में हाँ वाकई खुशी है तुम हो मुझे भी हाँ यमान सहर सो गई हाँ वो बिस्तर पर जाते हैं सो गई क्या कहना था आपको भावी जिया के बारे में बात करनी थी मुझे कैसी बात क्या कुछ खलत हुआ है हाँ यही समझो मैं पिछले कुछ दिनों से नोटिस कर रही हो कि जिया की तबियत बेहतर नहीं है मिस्सेहर मिस्सेहर झाल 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 क्यों नहीं हारा? असल में कुछ दिनों से जिया का रवाई आजीब सा लग रहा है मुझे रूटीन से हट के बिहेव कर रहा है हमें उसके डॉक्टर से मिलके उसकी कंडिशन बतानी चाहिए शायद वो उसकी दवा चेंज करते? डॉक्टर को उसकी आहलत का पता है वो ही सही बताएंगे हम खुझ से कुछ नहीं कर सकते उसने जब हमारी बात हुई तो वो मुझे बहतर लग रहे थे ऐसे भाई मुझे ठीक लगते हैं आप हालिया वाक्यात पर उनका कोई रद्द्यामल भी नहीं आया मुझे नहीं लगता कि आपको परिशान होना चाहिए यमान मुझे पता है बजाहिर ठीक नज़र आता है वो लेकिन कल वो सुबह तक ट्रौने खाब देखकर ड़ता रहा यानि हमें उसके डॉक्टर से बात करके उसकी दवा को बदलने की ज़रूरत है या पिर उसके दवा की मिक्तार को कम्या ज्यादा करने की अभी कुछ ना करना ही बेतर है अगर उनको दोरा पड़ा तो हम देख लेंगे यमान मैं क्यू नहीं भाँच पारी उस तक मैं जानती हो यह मुनासिब वक्त आई हर कोई यहां बहुत परिशान है लेकिन मेरी परिशानी डबल है जिया की तरफ से परिशान हो क्यों ना हम किसी पिक्निक पर या कहीं और जाने का प्लैन बनाए सेहर भी पिक्निक में इंजॉय करेगी पिक्निक क्या मतलब बाहराल जो भी है इस पर कल बात करेंगे शब भाखेर ठीक है यमान शब भाखेर बात करेंगे बात करेंगे कर दो झाल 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 तुम्हें पता है तुम क्या कर रही हो मैंने कहा था कि इंजेक्शन नहीं लगेगा मैं मैं कमरे में गई थी ताकि उन्हें इंजेक्शन के लिए काहिल कर सकूँ और मैंने उन्हें जब सोते हुए देखा तो उन्हें इंजेक्शन लगाना बहतर समझा क्योंकि ये मिस्जेहर के लाज के लिए बहुत स्याता जरूरी है तुम्हारी ये फैसला करने की चुर्ण कैसे हुई आइंदा कभी बगएर इजासत उस कमरे में मता आना आप ठीक कह रहें लेकिन मैं बस उन्हें वेथर करना चाहती थी अब तुम्हें वालूम है कि तुम्हें क्या करना है जाओ यहां से जल्दी बताओ इंजेक्शन लगाया के नहीं? नहीं लगा सकी क्योंकि यमान सहब ने मुझे पकर लिया